झूठ की बुनियाद पे कभी रिश्ते कायम नहीं होते हैं और ये कहावत है बुज़ुर्गों की कि दूर के ढोल हमेशा सुहावने नज़र आते हैं। आज की कहानी में कुछ ऐसा होता है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर कर एक रिश्ता कायम किया जा रहा था, वो भी झूठ की बुनियाद पर। उस रिश्ते को निभाने की कोशिश की जा रही थी, निभाने पर जोर दिया जा रहा था, मगर वो रिश्ता बन बना ही नहीं, बनकर ऐसा बिगड़ा कि एक आदमी की आंखें चली गईं, साथ ही उसका जो चेहरा, उसकी पहचान थी, हमेशा हमेशा के लिए मिट जाती है। साथ ही दो बच्चे हैं इस कहानी में, उन बच्चों की परवरिश अब भविष्य में कैसे होगी, उस पर भी एक बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है केरल प्रदेश की। दरअसल यहाँ की राजधानी त्रिवेंद्रपुरम और एक शहर, एक टाउन है Adimali. इन दो शहरों को ये कहानी कनेक्ट करती है। दरअसल कहानी शुरू होती है अब से दो साल पहले 2019 में, जब लॉकडाउन लगा हुआ था, लोग अपने अपने घरों पर खाली थे। उस वक्त एक तिरुवनंतपुरम के एक लड़के को, जिसका नाम है अरुण कुमार, Adimali की एक लड़की शीबा नाम की, उसको एक फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज देती है और फ्रेंड रिक्वेस्ट को वो कुछ टाइम के बाद एक्सेप्ट कर लेता है, स्वीकार कर लेता है। उस फ्रेंड रिक्वेस्ट को स्वीकार करने के बाद ये दोनों आपस में बातें करने लगते हैं और ये बातों का सिलसिला शुरू हो जाता है। और ऐसा शुरू होता है कि दिन हो या रात, एक दूसरे से बात किए बिना रह ही नहीं पाते थे। जब जब बातें नहीं करते थे तो ऐसा लगता था न जाने कुछ छूट रहा है, कुछ अधूरा अधूरा सा है। अब जब भी मोबाइल पर नज़र जाती थी, बस देखते थे कि क्या नोटिफिकेशन आया हुआ है। उस नोटिफिकेशन को देखने के लिए बार बार कभी अरुण अपने मोबाइल को चेक करता था तो कभी शीबा अपने मोबाइल को चेक करती थी। धीरे धीरे ये वक्त गुजर रहा है और ये दोनों एक रिश्ते में बंधने की ओर हैं। यहाँ दोस्ती इतनी गहरी हो चुकी है कि ये दोस्ती प्यार में बदल जाती है और प्यार में बदलने के साथ साथ दोनों एक दूसरे के बारे में जानने लगते हैं कि परिवार में कौन कौन हैं और क्या करते हैं। अरुण कुमार अपनी ज़िंदगी के बारे में वो सारी हकीकत बताता है जो कर रहा है। अभी अरुण पढ़ा पढ़ाई कर रहा है और पढ़ लिख कर आगे बढ़ना चाहता है, कुछ करना चाहता है। उधर जो लड़की है जिसका नाम शीबा है, शीबा भी अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती है, कुछ बढ़ना चाहती है, इसीलिए एक दूसरे से इन दोनों की ट्यूनिंग काफ़ी मिलती जुलती है। अरुण कुमार शीबा से मिलने का वादा कर लेता है और नवंबर के प्रथम सप्ताह में आखिरकार वो शीबा से मिलने के लिए आ ही जाता है। एक होटल में मुलाकात करते हैं और मुलाकात जब होती है तो अरुण कुमार उसको देखता ही रह जाता है। दरअसल जिस शीबा से वो मिलता था, बातें करता था सोशल मीडिया पर, दरअसल वो शीबा थी ही नहीं। और शीबा क्यों नहीं थी? क्योंकि ये जो शीबा सामने बैठी हुई है, इसकी उम्र लगभग 35 साल है, जबकि अरुण कुमार की उम्र 25 साल है। दोनों में 10 साल का अंतर कैसे हो सकता है? अभी तक जो उसके फ़ोटोग्राफ्स उसके सामने आते थे, उसको वो दिखाई देती थी, दरअसल वो फ़ोटोग्राफ्स उसके असली नहीं थे, बल्कि आज की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने के बाद उसने अपने आप को कम उम्र का साबित करने की पूरी पूरी कोशिश की हुई थी और बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखने की कोशिश की थी। आज की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके वो लगातार एक दो साल से उससे बातें कर रही थी और ये बातचीत का सिलसिला ही उसे कहीं ना कहीं प्यार मोहब्बत की ओर लेके जाता है। दोनों मिलते ज़रूर हैं, मगर अब अरुण कुमार को ऐसा लगने लगा था जैसे उसके साथ धोखा हुआ है, उसके साथ गलत हुआ है। उसे ये बिल्कुल बताया ही नहीं गया था कि शीबा शादीशुदा है और वो भी दो बच्चों की माँ है, उसके पति से उसका तलाक हो चुका है। जब ये सारी बातें उसकी पहली मुलाकात में सामने आती हैं तो अरुण कुमार के पैरों की ज़मीन खिसक जाती है। वो सोचने पर मजबूर होता है कि मैं जिस लड़की से इतना ज़्यादा प्यार करता था, आखिरकार उस लड़की ने इतना सारा झूठ क्यों बोला? क्या वाकई झूठ की बुनियाद पर इस रिश्ते को कायम करके शीबा आगे बढ़ पाएगी? मगर ऐसा कुछ नहीं था। उसने हाथ जोड़ते हुए शीबा से कहा कि शीबा मुझे माफ़ कर देना, अब ना मैं आपसे मिल सकता हूँ और ना ही कोई रिश्ता आगे कायम कर सकता हूँ। शीबा कहीं ना कहीं ज़िद पर अड़ने लगी थी। वो कह रही थी कि मुझे तुमसे शादी करनी है, तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी बितानी है। मगर इन दोनों में इस बात पर यहाँ टकराव पैदा हो जाता है और टकराव होने के बाद अरुण कुमार इसे छोड़कर वापस अपने घर चला जाता है त्रिवेंद्रमपुरम। और उसके बाद फिर ये दोनों फिर सोशल मीडिया पर बातचीत करने लगते हैं। शीबा लगातार इससे बातचीत का दबाव बना रही थी, कभी कुछ कभी कुछ, इस तरह से उसने धमकियां भी दी कि अगर तुमने मुझसे मिलने की कोशिश नहीं की, मुझसे बात करने की कोशिश नहीं की तो मैं पुलिस में जाकर शिकायत करूंगी और तुम्हारे खिलाफ मुकदमा दर्ज कराऊंगी। अरुण कुमार इस बात से, धमकी से बिल्कुल भी नहीं डर रहा था और उसने इससे मिलने से साफ इनकार कर दिया, उसके नंबरों को ब्लॉक कर दिया। इसके बाद शीबा ने नए नंबरों का प्रयोग करके उससे कांटेक्ट करने की कोशिश की और रिक्वेस्ट करते हुए कहा कि बस एक बार मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, ये हमारी आखिरी मुलाकात होगी। ये कई बार बात करने के बाद, कई बार रिक्वेस्ट करने के बाद आखिरकार अरुण अरुण तैयार हो जाता है और 16 नवंबर 2021 को वो मिलने के लिए तैयार भी हो जाता है। और Adimali में एक चर्च होता है, गिरजाघर होता है, तो उस चर्च के सामने इनकी मुलाकात का वादा था। दोनों मिलते हैं और वो उससे समझाती है कि तुम मुझसे शादी कर लो, नहीं तो अंजाम बहुत ही ख़राब होगा, बहुत बुरा होगा, जिसकी तुमने शायद कभी कल्पना भी नहीं की थी। मगर अरुण कुमार उससे साफ साफ इनकार कर देता है कि मैं तुमसे कोई रिश्ता रखना ही नहीं चाहता। बस ये कह के अरुण कुमार जाने ही वाला था कि ना जाने क्या सोचकर वो रुक जाता है और कुछ ही दूरी पर, लगभग 10 या 15 फुट की दूरी पर यहाँ पर शीबा खड़ी हुई है और शीबा अपनी बैग से एक शीशी निकालती है और शीशी के अंदर तेज़ाब था, उस तेज़ाब को निकालकर उसके चेहरे पर पलट देती है। पूरा तेज़ाब उसके चेहरे पर जाता है। कुछ बूंदें, कुछ छींटें शीबा के चेहरे और हाथों पर भी आती हैं, मगर उसको वो इतना इफ़ेक्ट नहीं करता है जितना इफ़ेक्ट अरुण कुमार को करता है। ये चीख पुकार सुनने के बाद वहाँ आसपास के लोग मौके पर आ जाते हैं। शीबा वहाँ से भाग जाती है, पुलिस मौके पर आती है और पुलिस उसको उपचार के लिए वहीं Adimali के हॉस्पिटल में भर्ती करा देती है, मगर उसकी हालत लगातार बिगड़ती चली जा रही थी। उसके बाद त्रिवेंद्रपुरम के मेडिकल कॉलेज में उसको भर्ती कराया जाता है और वहाँ भर्ती कराने के बाद पुलिस की जब उससे डॉक्टर से रिपोर्ट मांगती है, उससे पूछती है कि इसकी तबीयत कैसी है, इसकी हालत कैसी है, तो पता चलता है कि उसकी आंखें हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो चुकी हैं। अब वो कभी ज़िंदगी में अपनी आंखों से देख नहीं पाएगा। साथ ही उसका जो चेहरा है वो 98% जल चुका है, झुलस चुका है। उसका चेहरा कभी पहले जैसा हो ही नहीं सकता। जैसे क्या आपने देखा होगा लड़कियों के ऊपर तेज़ाब फेंक उनका चेहरा बिगड़ जाता है, वैसे ही अरुण कुमार का चेहरा अब पूरी तरह से बिगड़ चुका है। हालांकि पुलिस ने जब इस मामले की जांच पड़ताल की है तो उसी गिरजाघर के पास जाती है, उसी चर्च के पास जाती है और जाकर देखती है तो वहाँ पर सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे। लगभग 30 सेकंड की वो रिकॉर्डिंग पुलिस के पास है। यहाँ पर शीबा जिस उसके साथ जो हरकतें कर रही है, जो उसने गलत काम किया है, वो कैमरे में कैद हो जाता है और उसके बाद 21 नवंबर को शीबा को गिरफ्तार कर लिया जाता है। पुलिस जब इसको शीबा को गिरफ्तार करती है तो उसके दो बच्चे होते हैं, वो भी छोटे छोटे बच्चे, एक की उम्र छः साल तो दूसरे की उम्र आठ साल। उन आठ साल और छः साल के बच्चे की परवरिश कैसे होगी, ये वाकई अपना आप में सवाल खड़ा हुआ है, क्योंकि उसके परिवार में और कोई ज़्यादा लोग है ही नहीं। उसने शीबा ने न केवल अपने बच्चों की ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया, बल्कि अरुण की ज़िंदगी को भी हमेशा हमेशा के लिए अंधकार की ओर ढकेल दिया है। वो जिएगा तो कैसे जिएगा और किसके सहारे से जिएगा, ये भी एक सवाल बना हुआ है। वाकई किसी ने सही कहा है कि झूठ की बुनियाद पर कभी रिश्ते कायम नहीं होते हैं, और यहाँ पर झूठ की बुनियाद पर रिश्ते कायम करने की कोशिश की जा रही थी और ये रिश्ते बनने से पहले ही मिट जाते हैं। न केवल मिटते हैं बल्कि अरुण कुमार की ज़िंदगी हमेशा के लिए बेकार अंधकार की ओर चली जाती है और दो बच्चों की ज़िंदगी उन पर सवाल खड़ा हो जाता है और साथ ही शीबा की ज़िंदगी अब शायद हमेशा के लिए सलाखों के पीछे गुजरेगी। पुलिस ने इसके खिलाफ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको बताना है कि दूर के ढोल जो होते हैं वो सुहावने होते हैं। ये बात सच है, बुज़ुर्गों ने बिल्कुल सही कहा है। इसलिए किसी भी रिश्ते की बुनियाद रखने से पहले उसको परखना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप नहीं परखोगे तो आपके साथ भी ऐसा ही हो सकता है जैसा अरुण कुमार के साथ हुआ है। इसलिए आप जागरूक रहें, सतर्क रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।